विशेष रूप से हमने माननीय मुख्यमंत्री जी से मुलाकात किया। हमारे यहाँ पे जितने भी लोग हैं, हम सभी ट्राईबल यूथ फेस्ट ऑर्गेनाइजेशन के तरफ से भी आज आए हुए हैं। पिछले साल ट्राईबल यूथ फेस्ट भी ऑर्गेनाइज़ किया गया था दीक्षांत मंडप Ranchi में। उस वक्त पहली बार हमारे युवा साथी हैं ये और हमारे प्रेसिडेंट हैं अजीत लकड़ा जी, इन्हीं के नेतृत्व में और पिछले साल अमरनाथ लकड़ा जी के नेतृत्व में ये ऑर्गेनाइज़ किया गया था और लगभग 20,000 से भी अधिक युवाओं का भीड़ हुआ था। उसमें जितने भी हमारे आदिवासी कल्चरल प्रोग्राम्स हैं, साथ ही साथ व्यंजन हुआ, मेला हुआ, तमाम चीज़ों का वहाँ पर व्यवस्था था। और इस बार हम लोगों ने माननीय मुख्यमंत्री जी को आमंत्रण दिया है और आशा है कि वो ज़रूर पधारेंगे भी, क्योंकि उनके आने से हम युवाओं में एक जोश भी छाएगा। देखिए, पूरे कार्यक्रम ही खास है क्योंकि हर एक रूप से टिप टू the bottom ये कार्यक्रम पूरे रूप से आदिवासियों के द्वारा आयोजित है। It's for the tribals, of the tribals, by the tribals. तो बहुत अच्छे तरीके से ये कार्यक्रम आयोजन होता है। और पिछले साल हम लोग फर्स्ट टाइम इस कार्यक्रम को हम लोगों ने लॉन्च किया था और हमें आशा भी नहीं थी कि ये इतना ज़्यादा हिट करेगा, मगर 2 दिन तक जो कार्यक्रम चला और इस बार भी, इस साल भी नवंबर 26 और नवंबर 27 के दिन कार्यक्रम है दीक्षांत मंडप में। और जिस तरह से कार्यक्रम चला, लोगों को मतलब पैर रखने के लिए जगह नहीं थी। तो इस बार भी we are expecting a good response. सभी जगह से, विशेष रूप से छोटा नागपुर से, संथार से, सभी जिलों से लोग यहाँ पे आते हैं कार्यक्रम करने के लिए। ना केवल आदिवासी मगर अन्य लोग भी इस कार्यक्रम में मौजूद होते हैं।